नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 12 December 2023 आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी dainik rashifal लेकर। वार के स्वामी मंगल देव को नमन कर मंगल की कामना करते हुए चलिए राशिफल का एक कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले आज के panchang की। आज मंगलवार है, मार्गशीर्ष मास कृष्ण पक्ष की आज अमावस्या तिथि है। अनुराधा नक्षत्र है दिन में 11:57 तक और इसके पश्चात ज्येष्ठा नक्षत्र है। धृति योग चतुष्पात करण है। बात हुई panchang की। चंद्रमा आज वृश्चिक राशि में रहेंगे और अभिजित मुहूर्त का समय दिन में 11:31 से दोपहर 12:12 तक का होगा। वहीं राहुकाल दोपहर 3 बजे से शाम 4:30 बजे तक। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य से चिरकाल तक लाभ लेना हो, ऐसे प्रत्येक कार्य को अभिजित मुहूर्त में प्रारंभ करना चाहिए। ये अभिजित मुहूर्त हरि को अति प्रिय है। राहुकाल में कोई भी नया कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए। प्रिय दर्शकों, आज दिव्य महाप्रयोग में बेहद दिव्य चर्चा बुध से संबंधित है। दिव्य महाप्रयोग की बात करेंगे, साथ ही साथ 17 दिसंबर दिन रविवार के मुहूर्त की भी हम चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थितियों की। गुरु वक्र अवस्था में मेष राशि में संचरण कर रहे हैं, तो वहीं केतु कन्या में, शुक्र का संचरण तुला में है, तो वहीं सूर्य, चंद्रमा और मंगल ये तीन ग्रह युति बनाकर वृश्चिक राशि में संचरण कर रहे हैं। धनु में बुध का संचरण है, शनिदेव कुंभ में है और राहु मीन में। यह है ग्रह स्थिति। प्रिय दर्शकों, आज गोचर कुंडली में चंद्रमा दोपहर तक रहेंगे शनिदेव के नक्षत्र में और उसके पश्चात बुध के नक्षत्र में। स्थिति यथावत है। गुरु से षडाष्टक योग में, शनि राहु की दृष्टि से दृष्ट। तो कौन सी वो राशियां हैं जिन्हें आज बेहद सावधान रहना है? कल तो फिर भी गुरु के नक्षत्र में दिन आधा दिन थे, आज शनि और बुध के नक्षत्र में है। और कौन सी वो राशियां हैं जिनके लिए ऐसी स्थिति के बावजूद दिन बेहद खास होने वाला है?
कौन सी वो राशियां हैं जिन्हें आज अपने सभी नए कार्य आज प्रारंभ कर लेने हैं और कौन सी वो राशियां हैं जिन्हें अपने नए कार्य प्रारंभ करने से बचना है। और मेष से लेकर मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों के लिए आपकी राशि के अनुसार कौन सा वो उपाय है जिसे करके आप आज इस दिन को श्रेष्ठ बना सकते हैं, इन सभी विषयों की चर्चा आगे हम राशिफल में करेंगे। तो ये है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया है, यानी dainik rashifal तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपके जन्म राशि के आधार पर है। यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं वही आपकी जन्म राशि है। अगर आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं मुहूर्त की। 17 दिसंबर दिन रविवार, राम विवाह महोत्सव है, विवाह पंचमी, प्रसूति का स्नान का मुहूर्त मिल रहा है, लाल वस्त्र धारण करने का मुहूर्त, नृत्य गीत वाद्य कला आरंभ करने का मुहूर्त, तो वहीं आवेदन पत्र लिखना है ऑनलाइन या ऑफलाइन तो उसका भी मुहूर्त है। ये सभी कार्य दिन में 10:27 से दिन में 11:58 के बीच कुंभ लग्न में किए जा सकते हैं। तो वहीं कोई ऑपरेशन इत्यादि कराना है शल्यकर्म तो दोपहर 12 बजे से लेकर के दोपहर 1:26 के बीच मुहूर्त मिल रहा है। वाहन क्रय करना है तो प्रातः 7 बजे से लेकर के 8:42 के बीच मुहूर्त मिल रहा है। अथवा एक और मुहूर्त है वाहन क्रय करने का, दिन में 11:10 से दोपहर 12 बजे तक। अब 7 बजे तो कोई शोरूम खुला नहीं होता, फलतः 11:10 से दोपहर 12 बजे के बीच कोई वाहन इत्यादि क्रय करना है आप कर सकते हैं। दिव्य महाप्रयोग की ओर आपको लेकर के चलूं उससे पूर्व बता दूं, यदि आपकी ज्योतिष में दिलचस्पी है तो मेरे चैनल पर एक प्लेलिस्ट है वनली एस्ट्रोलॉजी, जिसका लिंक मैं यहां पर आजकल लगातार आपको दे रहा हूं। इस लिंक के सारे वीडियोज, इस प्लेलिस्ट के सारे वीडियोज को आप देख डालिए। अगर ये लिंक ऊपर आपको न मिले तो डिस्क्रिप्शन में भी आपको मिल जाएगा। आप सभी वीडियो इसके देख डालिए, सभी एक एक करके हर वीडियो, और विश्वास मानिए जब तक आप प्लेलिस्ट पूरा करेंगे आप ज्योतिषी बन चुके होंगे, ये मेरा दावा है। ज्योतिष को केवल ज्योतिषी नहीं वरन ज्योतिष को भली भांति समझने लगेंगे, महसूस करने लगेंगे। अब चलिए आप ज्योतिषी बने, ज्योतिष को और समझें, इसके लिए एक और सूत्र आज आपको समझाता हूं। दिव्य महाप्रयोग की ओर चलते हैं। प्रिय दर्शकों, आज चर्चा बुध की है। ऐसा नहीं है कि बुध से संबंधित हमारी चर्चाएं पूर्व में नहीं हुई हैं, लेकिन आज जरा समझिए बुध के बारे में कुछ और बातें मैं आपको बताने जा रहा हूं। ज्योतिष शास्त्र में बुध को नपुंसक ग्रह कहा गया है। नपुंसक इसलिए क्योंकि मूलतः नपुंसक नहीं है, ये बालक है। फिर भी एक और कारण है, सूर्य के सदैव आगे पीछे, सूर्य से ज्यादा से ज्यादा, बहुत ज्यादा हो तो दो घर आगे तक जाता है। सूर्य के करीब रहने के कारण ये ग्रह प्रायः अस्तप्राय रहता है। इसकी जो ऊर्जा है वो कहीं ना कहीं सूर्य में समाहित है। फलतः इस ग्रह को नपुंसक ग्रह की संज्ञा दी गई। ज्योतिष के पूर्व के जो मर्मज्ञ हैं सबने ये कहा कि ये प्रभाव शून्य ग्रह है, इसकी अपनी विशेष कोई क्षमता नहीं है। प्रिय दर्शकों, लेकिन एक कमाल की बात बताऊं आज के इस परिवेश में तो देखिए, जन्म कुंडली में असल में देखा जाए तो राहु और केतु को एक ही ग्रह के रूप में रखिए तो दो ग्रह सबसे बली हैं, बुध और राहु। मैंने केतु नहीं कहा, मतलब केतु समाहित है। ये दोनों ग्रह अत्यंत बलवान है और मैं कह सकता हूं कि सभी ग्रहों से ज्यादा, और उसमें भी बुध सबसे ज्यादा। क्यों? क्योंकि इस बुध के क्षमता को समझना बहुत आवश्यक है। ये बुध क्यों इतना बली है और सबसे ज्यादा बली क्यों है, यह जानना बेहद आवश्यक है। बुध मुख्यतः शुभ ग्रह हैं और आप जानते हैं कि बुध राहु और केतु के समान स्वरूप ग्रहण नहीं करते, यह बात ध्यान रखिएगा। राहु और केतु का जो मूल स्वभाव है कि अगर गुरु की राशि में है तो गुरुवत बन जाते हैं, बुध गुरुवत नहीं होंगे, लेकिन गुरु के प्रभाव में आकर के गुरु के समान प्रभाव देना शुरू करेंगे। लेकिन बुध का अपना भी मूल प्रभाव है शुभ ग्रह के रूप में, जबकि राहु का जो प्रभाव है वो छाया ग्रह के रूप में है। तो राहु भी इसलिए बली है क्योंकि वो किसी भी ग्रह के स्वरूप को ग्रहण कर लेता है। जरा सोच के देखिए, यत पिंडे तत् ब्रह्मांडे। एक ऐसे व्यक्ति की आप कल्पना करिए जो किसी की नकल कर लेता हो, जो किसी के समान स्वरूप को बनाने में महारथी हो। एक हो गया ऐसा व्यक्ति जो किसी की केवल नकल करता हो, उसका अपना कोई अस्तित्व और व्यक्तित्व न हो, तो फिर वो साधारण ही है, मतलब इतना श्रेष्ठ तो नहीं है। कई बार आप ऐसे लोगों को देखते होंगे, अमिताभ बच्चन के एक डबल को आप देखते हैं, बड़े बड़े जो एक्टर एक्ट्रेस वगैरह हैं, जो बहुत सफल लोग हैं, ऐसे किसी के आप बॉडी डबल को देखते हैं, तो ये एक साधारण स्थिति हो गई। लेकिन एक ऐसा व्यक्तित्व जिसकी खुद की अपनी क्षमता है, शुभ ग्रह के रूप में है, युवराज के रूप में है, और इसके बाद उसके अंदर ये गुण है कि जब जिस ग्रह के साथ होगा उसके समान स्वरूप बना लेगा। एक और बात प्रिय दर्शकों, अगर मैं नपुंसक ग्रह के रूप में भी बुध की चर्चा करूं आपके सम्मुख, वैसे तो एक कुमार ग्रह इसलिए नपुंसक, लेकिन अगर नपुंसक ग्रह के रूप में भी इसकी बल की चर्चा करूं तो मैं आपको एक कमाल की बात बताता हूं। स्त्री, पुरुष और नपुंसक किन्नर, इन तीनों में अगर बल को अगर आपको आंकना हो तो आप आंक करके देख लीजिएगा, किन्नर का बल जितना अधिक होता है उतना बल न तो स्त्री में होता है न उतना बल पुरुष में होता है, दोनों में उतना बल नहीं होता। वैसे ही जितना बैल में बल होता है उतना न तो सांड में होता है न गाय में, दोनों में उतना बल नहीं होता जितना बैल के अंदर शक्ति होती है, क्योंकि उसकी शक्ति को, ऊर्जा को बांध दिया जाता है। नपुंसक या यूं कहे कि किन्नर, उनकी भी जो, अच्छा यहां पर एक और बात है, ये नपुंसक वो वाला नहीं है, ये बीचों बीच वाला है। यहां पर बुध की स्थिति इसीलिए कहा गया सर्वत्र निंद्यो बुधवार दोषा। बुधवार का जो प्रभाव है दिन रात एक समान होता है। एक नपुंसक हो गया कि बाद में नपुंसक बन गया ना, किन्नर वाला पॉइंट है यहां पर, बीचों बीच की स्थिति है इसकी। तो ये इसके अंदर बल आम ग्रहों से कहीं ज्यादा है। प्रिय दर्शकों, जन्म कुंडली में जिस किसी जातक के आप देखिए बुध बहुत मजबूत स्थिति में है। दसम भाव में ही बुध को ले लीजिए, बुध कुंडली के जिस किसी भाव में बली अवस्था में दिखाई पड़ रहा है। अच्छा एक और बात आप जान लीजिए, जैसे शुक्र है तो शुक्र देवगुरु बृहस्पति के नैसर्गिक शत्रु ग्रह हैं, मंगल के शत्रु हैं। बुध भी शुक्र के ही, शनि के ही तरफ का है। मैंने ग्रहों के दो विभाग बांट करके आपको पूर्व में बता रखा है। लेकिन बुध की स्थिति यह है कि सूर्य के साथ भी चल जाते हैं, बुध गुरु के साथ भी चल जाते हैं, दोनों तरफ इनका प्रभाव आ जाता है। ठीक है कि मंगल के साथ इनकी शत्रुता हो जाती है, लेकिन इधर गुरु के साथ भी प्रभाव बन जाता है, सूर्य के साथ भी बुधादित्य योग बनता है, आप जानते हैं गुरु के साथ रुद्र योग बनता है। प्रिय दर्शकों, ये ग्रह इतना प्रभावशाली है कि जन्म कुंडली में यदि, अच्छा एक कमाल की बात है, फिर वही बात आ जाती है कि तब फिर मैं क्या पाराशर ऋषि से ज्यादा जानकार हो गया हूं कि जब पाराशर ऋषि ने कहा कि ये ग्रह प्रभावविहीन है, उसका अपना कोई मूल प्रभाव नहीं है, और मैं कह रहा हूं सबसे अधिक प्रभाव है, तो क्या मैं महर्षि पाराशर से ज्यादा जानकार हो गया हूं? दबा जवाब है ना। उन्होंने जो कहा वो अपनी जगह पर 100% सही कहा। उनकी नजर में हमेशा याद रखिए, मैं बार बार एक ही बात बताया करता हूं कि ज्योतिष को जो हम समझ रहे हैं, जिस ज्योतिष की हम चर्चा कर रहे हैं, असल में उस ज्योतिष को महर्षि पराशर ने बहुत कम ही बताया है, उस फलादेश को बहुत कम ही बताया है। आज के इस परिवेश में, भौतिक युग में हम ज्योतिष को जिस तरह से इस्तेमाल कर रहे हैं, मूल ज्योतिष का वो स्वरूप नहीं है। ज्योतिष तो सीधी सी बात है, बार बार मैं कहा करता हूं वेद का नेत्र है। अगर हम परमात्मा को प्राप्त करने की बात कर रहे हैं, वहां इस ज्योतिष की कोई उपयोगिता नहीं, वहां इस ज्योतिष की कोई उपयोगिता नहीं है। इस ज्योतिष की उपयोगिता अर्थ संग्रह में है। आज इस परिवेश में धन धान्य से कितना बलि हो रहे हैं, उस परिवेश में है।
बुध, अब ऐसे ही समझ लीजिए, एक ऐसा व्यक्ति जिसकी भाषण कला, जिसकी बोलने की शक्ति, जिसका मैनेजमेंट बहुत उच्च कोटि का आला दर्जे का, ये बुध से ही तो होता है, ये बुध से ही होता है। तो बुध जिनकी कुंडली में बली हो, समझ लीजिए कि ऐसा व्यक्ति कोई आम नहीं रह जाता। यानी कह सकते हैं कि जिनकी कुंडली में बुध सबसे ज्यादा बली है, या बुध जिनके मुख्य ग्रह के रूप में बलवान है, या बुध किसी भी तरह से कुंडली में सबसे बली है, तो ऐसा व्यक्ति कभी आम नहीं रह सकता, ये पक्का जानिए, आजमा करके देखिए। चलिए चलते हैं राशिफल की ओर। बात करेंगे राशियों के क्रम में पहली राशि मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। गोचर कुंडली की स्थिति मेष राशि के जातकों के लिए आज भी कोई बहुत खास नहीं है। मन भटकता रहेगा, इधर उधर की चीजों में ही ज्यादा लगने वाला, और ऊपर से कहीं ना कहीं एक संवेदनशीलता आपकी थोड़ी बढ़ जाएगी। बात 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 पर किसी न किसी बात को लेकर के जरूरत से ज्यादा भावुक हो जाएंगे आप। मानसिक रूप से भी अशांत रहने वाले हैं और जरूरत से ज्यादा प्रतिक्रिया देना आज आपको मुसीबत में डालेगा। तो आज का दिन अगर मेष राशि के जातकों के लिए देखें तो ठीक नहीं है। अच्छा रखना चाहते हैं तो एक उपाय है कि सबसे पहले तो मौन धारण करिए, कम बोलिए, और आज प्रातःकाल गाय को हरा चारा खिलाइए। व्यवसायी वर्ग भी जरा सचेत रहें, कोई बड़ा परिवर्तन करने का मन है रुकिए, निवेश ना करिए, और जो भी काम करिए योजनाबद्ध ढंग से, लेन देन नहीं करना है, कहीं फंस जाएंगे। पारिवारिक जीवन में भी कलह दिखाई पड़ रहा है, जीवन साथी से भी अनबन की संभावना है, गुस्से पर अपने कंट्रोल रखना होगा। विद्यार्थियों के लिए भी परिणाम कोई खास नहीं दिखाई पड़ रहा है। तो कुल मिलाकर के मेष के सभी जातकों को सावधान करता हूं, दिन ठीक नहीं है, सावधानी के साथ ही दिन को व्यतीत करिए। और आज मेष राशि के जातक सबसे ज्यादा जरूरी है, आपको जो उपाय मैं बता रहा हूं इस उपाय को करिए ताकि आज का दिन ठीक हो। सबसे पहले तो मैंने बताया है मौन, मौन व्रत उपाय है आपके लिए। और दूसरा उपाय है केसर का तिलक, जो माथे पर और जुबान पर दोनों जगह आपको लगाना है। लकी अंक 3, लकी कलर आपके लिए आज केसरिया है। निवेश नहीं करना। वृषभ के जातकों के लिए आज का दिन देखा जाए तो हर तरह से खास है। बस जीवन साथी का सम्मान करिए। आप गृहिणी हैं तब भी यही कहूंगा, जीवन साथी की भावनाओं का सम्मान करिए। बाकी आपके सभी काम एक एक करके बनते दिखाई पड़ रहे हैं। दिन हर तरह से आपके पक्ष में है। भावुक होकर के कोई कदम मत उठाइए। आज कोई ऐसा काम आप करेंगे जिससे आगे चलकर के भी आपको उससे फायदा मिलता रहेगा। तो दिन अच्छा है। सभी वृषभ राशि के जातकों को आज प्रातःकाल थोड़ा चावल दान करना चाहिए। सूखा अन्न चावल जाकर के ब्राह्मण को, मंदिर में पुजारी को दान करना चाहिए। और एक और बात ध्यान रखिए, चाहे वो छोटा बच्चा ही क्यों ना हो, गृहिणी ही, घर के परिवार के सदस्य ही क्यों ना हो, किसी के कार्य में हस्तक्षेप आज आपको नहीं करना, इससे बात बिगड़ेगी। कार्यक्षेत्र में भी ये बात जरूर ध्यान रखिएगा और विवाद से बचिएगा। बाकी व्यापारियों की बात करूं तो व्यापार में सफलता की स्थिति दिखाई पड़ रही है। एक और बात ध्यान रखिए, बात बात पर क्रोध मत करिए, झुंझलाइए मत, इससे बात बिगड़ेगी। और जीवन साथी के साथ जितना हो सके मधुर संबंध बनाने की कोशिश करिए। जीवन साथी की बात को समझने का प्रयत्न करिए। प्रेमियों के लिए दिन ठीक ठाक दिखाई पड़ रहा है। प्रेम संबंध को वैवाहिक संबंध में तब्दील करना चाहते हैं तो प्रयत्न करिए। जीवन साथी का जितना हो सके सम्मान करिए। मैनेजमेंट फील्ड के विद्यार्थियों को आसानी से सफलता मिलने वाली है। दिन बहुत अच्छा है। स्वास्थ्य में भी कहीं कोई विशेष परेशानी नहीं है। थोड़ी थकान आपको महसूस हो सकती है। लकी अंक आपके लिए आज 9 है। लकी कलर आपके लिए आज पर्पल। निवेश अवश्य करिए। मिथुन के जातकों के लिए भी आज का दिन बेहद खास है। सभी कार्य आपके बनते दिखाई पड़ रहे हैं। जिम्मेदारियां आपकी पूर्ण होते दिखाई पड़ रही हैं। यूं समझ लीजिए सोचे हुए का सभी कार्य बनते दिखाई पड़ रहे हैं। आसपास के लोगों का सहयोग मिलेगा। पद मान सम्मान में वृद्धि होगी। अचल संपत्ति से संबंधित कोई कार्य करने की सोच रहे हैं या कार्यक्षेत्र में कोई बड़ा परिवर्तन करने की सोच रहे हैं, करिए। वैसे तो हर किसी को यह प्राप्त नहीं है, लेकिन जिनको प्राप्त है अपामार्ग का पुष्प ले जाकर के आज देवी पर अर्पित करिए। अगर पुष्प न मिले तो अपामार्ग का पत्ता भी मिले तो देवी पर ले जाकर के अर्पित करिए, कामना आपकी पूर्ण होगी। संतान पक्ष से यदि कहीं कोई चिंता थी तो वो चिंता दूर होगी। और विशेष करके मिथुन की गृहिणियां, अगर आपको अपामार्ग का पुष्प पत्र जो भी प्राप्त हो जाए आज देवी पर अर्पित करिए, आपकी कोई ऐसी कामना पूर्ण होगी जिसको आप बहुत दिनों से मन में संजो के रखे हुए हों। दाम्पत्य जीवन सुखद होगा, जीवन साथी से सहयोग मिलेगा, व्यापारियों को व्यापार में लाभ होगा और निवेश आप अवश्य करिए। कुल मिलाकर के आज का दिन आपके लिए बहुत बढ़िया है। सावधानी के साथ अपने सभी कार्य पूर्ण करते चले जाइए। अविवाहित है तो विवाह का प्रस्ताव मिलने वाला है। IT field के विद्यार्थियों के लिए दिन बहुत बढ़िया है। जितने भी प्रतियोगी परीक्षा के विद्यार्थी हैं उनके लिए दिन बहुत बढ़िया है। और जिनको मौसमी बीमारियां हैं वो अपने स्वास्थ्य को लेकर के जरा सचेत रहें। दिन अच्छा है आपके लिए। लकी अंक आपके लिए आज 5 और लकी कलर सफेद है। कर्क के जातकों की यदि हम बात करें तो दिन साधारण है। मन बेचैन रहेगा, थोड़ी अशांति। अच्छी बात यह है कि आप ये अशांति अपनी किसी को दिखाएंगे नहीं, अपनी कमियां परेशानियां खुद भीतर ही रखेंगे, ये अच्छी बात है। बताते हैं तो ये भी कहीं ना कहीं बदनामी का ही कारण बनेगा। काम से काम रखिएगा, मन अशांत रहेगा। आज प्रातःकाल कहीं नीम का पौधा आसपास घर के हो तो उसकी जड़ को जल से जरा सींच दीजिएगा, परेशानी थोड़ी कम हो जाएगी। और हाँ, काम से काम रखिएगा। आज मानसिक अशांति और बेचैनी थोड़ी ज्यादा रहने वाली है। पेट में जलन की शिकायत भी होगी। खान पान पर भी नियंत्रण रखिएगा, बहुत मसालेदार भोजन का उपयोग मत करिए। और संतान पक्ष की चिंता रहेगी सो अलग। जो राजनीति से जुड़े हुए लोग हैं वो भी सावधानी बरतें। वाणी पर नियंत्रण जरूरी है और खर्च पर नियंत्रण उससे भी ज्यादा। तो कुल मिलाकर के सावधानी जरूरी है। आक्रामक होकर के कोई कदम मत उठाइए, आक्रामक होकर के कोई बात मत बोलिए, आक्रामक होकर के कोई काम मत करिए। प्रेम संबंध में भी मतभेद की संभावना है। दाम्पत्य जीवन में भी स्थिति साधारण ही है, बहुत अच्छी नहीं है। और स्वास्थ्य के मामले में देखें तो परेशानी है, पेट जन्य रोग की संभावना है, तो इसको लेकर के सचेत रहिएगा। लकी अंक आपके लिए 2, लकी कलर आपके लिए आज मैरून है। निवेश ना करें।
सिंह के जातकों को मैं ठीक ठीक कहूंगा, बीचों बीच का दिन कहूंगा, बल्कि दिन जैसे जैसे आगे बढ़ेगा अच्छा हो जाएगा। अपने कार्य के प्रति, अपने रिश्ते के प्रति, अपनों के प्रति ईमानदार रहिए। अचल संपत्ति से संबंधित कार्य करने वाले हैं तो दिन के उत्तरार्ध में जाकर के करिए। और हां, आगे बढ़ने का प्रयत्न कर रहे हैं तो गति थोड़ी धीमी रखिए, घबराइए मत, धीमी गति से भी आगे बढ़ा जा सकता है, आप सफल होंगे। अपने मन की बात हर किसी से शेयर मत करिए और कोई जरूरी कार्य करने वाले हैं तो जब तक कार्य बन न जाए तब तक किसी से शेयर मत करिए, फायदे में रहेंगे। सभी सिंह राशि के जातक आज रुद्र सूक्त का पाठ या श्रवण करें और हो सके तो भोलेनाथ के ऊपर थोड़ा जल भी अर्पित कराएं, इससे फायदा मिलेगा। और बहुत अधिक दिखावा, बड़बोलापन, इससे आपको बचना होगा। लव लाइफ ठीक है, दाम्पत्य जीवन भी पूरी तरह से सुखमय दिखाई पड़ रहा है और जीवन साथी का साथ मिलेगा, जीवन साथी के सहयोग से आपका काम बनेगा। विद्यार्थियों को मेहनत के अनुकूल सफलता मिलने वाली है। और स्वास्थ्य से संबंधित यदि परेशानी है तो आपको अपने स्वास्थ्य का और ज़्यादा ख्याल रखना होगा। स्वास्थ्य की परेशानी बढ़ न जाए इसका ख्याल रखिए, पेट का ख्याल रखिए, मानसिक तनाव भी रहेगा। लकी अंक आपके लिए आज 1 और लकी कलर आपके लिए आज पिंक है। निवेश कर सकते हैं, जानकार की राय से करिएगा, ज़्यादा फायदा होगा। कन्या के जातकों के लिए भी दिन बहुत बढ़िया है, या यूं समझ लीजिए कि आज का दिन आपके लिए हर तरह से लाभप्रद रहने वाला है। इस दिन का आप फायदा उठाइए और हां, अपने आंख कान जरा खुले रखिए, औरों की बातों को भी जरा सुनिए, औरों को बोलने का मौका दीजिए। दिन अच्छा है, भाग्य आपके साथ है और यूं समझ लीजिए कि जो भी कार्य आप करेंगे, जिस कार्य में कदम आगे बढ़ाएंगे, बनेगा काम। अचल संपत्ति से संबंधित कोई कार्य करने की सोच रहे हैं तो करिए, ये सही समय है। अचल संपत्ति की तलाश कर रहे थे तो समझ लीजिए वो तलाश आपकी पूरी होने वाली है। दिन अच्छा है तो फायदा उठाइए। किसी मित्र से मुलाकात करनी है तो कर सकते हैं। आज सभी कन्या राशि के जातक सफेद कमल का पुष्प शिवलिंग पर अवश्य अर्पित करें, अगर आपको प्राप्त हो जाए दिन बहुत अच्छा होगा। और निवेश अवश्य करिए, निवेश में विशेष लाभ होगा। वाणी पर नियंत्रण रखिए, कहीं कोई मीटिंग इत्यादि है कर सकते हैं। यात्रा आपकी लाभप्रद रहने वाली है। कोई नया व्यापार शुरू करने वाले हैं, पार्टनरशिप में कोई कार्य करने वाले हैं, कहीं कोई हस्ताक्षर इत्यादि करने वाले हैं, सब बढ़िया। जीवन साथी के साथ संबंध में सुधार होगा, अनबन की स्थिति थी वो दूर होगी। विद्यार्थियों के लिए अत्यंत श्रेष्ठ है दिन। और स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो स्वास्थ्य के मामले में भी कहीं कोई विशेष परेशानी नहीं है। लकी अंक 8, लकी कलर आपके लिए आज पर्पल है। निवेश करिए। बात तुला की करें तो तुला के जातकों का भी भाग्य आपके साथ है। मन थोड़ा अशांत रहेगा, लेकिन घटने वाली घटनाओं का पूर्वाभास होगा। दिन अच्छा है, फायदा उठाइए। कार्यक्षेत्र में तो उच्चाधिकारी आपका सम्मान करेंगे।
रुके हुए कार्य बनेंगे। अचल संपत्ति से संबंधित कोई कार्य करने की सोच रहे हैं तो कर सकते हैं। व्यवसायियों की बात करूं तो व्यवसाय में सफलता मिलेगी। पराक्रम में आपकी वृद्धि होने वाली है। जरूरत पड़ने पर सहयोग आपको मिलेगा। आर्थिक दृष्टिकोण से दिन अनुकूल है, पर जल्दबाजी में कोई कार्य न करें। अति उत्साह में आकर के किए गए कार्य से आपको नुकसान, हानि हो सकती है। आज गेहूं अवश्य ही थोड़ा सा गेहूं हाथ में लेकर के गाय को खिला दीजिए या गाय के सम्मुख डाल दीजिए गाय को खाने के लिए। विशेष करके अगर संबंध में कहीं भी कोई परेशानी होगी, चाहे कुटुंब के सदस्यों के साथ, जीवन साथी के साथ, संतान के साथ, ये परेशानी दूर होगी। दाम्पत्य जीवन सुखमय हो जाएगा। लव लाइफ के दृष्टिकोण से आज के दिन को ठीक कहूंगा। विद्यार्थियों का दिन साधारण है, थोड़ा सा नकारात्मकता आपके ऊपर हावी है, इससे आपको बचना होगा। आज का प्रयोग करिए, इससे आपको लाभ मिलेगा और चिंता आपकी दूर होगी। स्वास्थ्य का भी ख्याल रखिएगा, स्वास्थ्य में थोड़ी परेशानी दिखाई पड़ रही है। लकी अंक आपके लिए आज 2, लकी कलर हल्का लाल है। निवेश आप अवश्य करिए। और वृश्चिक के जातकों को आज भी सचेत रहना है। मन और मस्तिष्क दोनों के दोनों अशांत, सक्रिय तो रहेंगे परंतु उठाए गए कदम आपके द्वारा आपको नुकसान पहुंचा सकते हैं। ऐसा आपको लगेगा कि मैं जो चाहता हूं उसमें सफलता हासिल हो सकेगी, लेकिन अंततोगत्वा आपको नुकसान होगा। तो बहुत सचेत रहिए, किसी के भरोसे बिल्कुल मत रहिए। भरोसे रह करके और काम बिगड़ेगा। यात्रा मत करिए, यात्रा आपके लिए ठीक नहीं है। दाम्पत्य जीवन में अनबन की स्थिति दिखाई पड़ रही तो यहां भी आपको बहुत सचेत रहना है। आज हरा मूंग प्रातःकाल पक्षियों को डालिएगा, इससे आपको फायदा मिलेगा। और साथ ही साथ शिव मंदिर में अगर हो सके तो शिव मंदिर में जाकर के शिवलिंग पर थोड़ा दूध भी अर्पित करिएगा। कोई भी जोखिम भरा कार्य मत करिए, निवेश मत करिए, कहीं किसी को पैसा उधार मत दीजिए। जीवन साथी का सम्मान करिए, मतभेद की संभावना है, जीवन साथी के साथ कोई ऐसा व्यवहार मत करिए, एकदम से ऐसी कोई प्रतिक्रिया मत दीजिए जिससे संबंध पर बुरा असर पड़े। और विद्यार्थियों की बात करूं तो मन पढ़ाई से भागेगा, मन पढ़ाई में ना के बराबर लगने वाला है। और स्वास्थ्य को लेकर के भी थोड़ी सावधानी जरूरी है। लकी अंक 1, लकी कलर आपके लिए आज पिंक है। निवेश नहीं करना। कल की अपेक्षा धनु का दिन फिर भी ठीक है, पर अपनी ऊर्जा का सही ढंग से इस्तेमाल करिए। ओवर कॉन्फिडेंस में आकर के कोई कदम उठाएंगे, कोई फैसला लेंगे तो नुकसान हो जाएगा। कोई महत्वपूर्ण कार्य करना चाहते हैं उसके लिए भी आज के दिन को मैं बहुत अच्छा नहीं कहूंगा। धैर्य बनाए रखना बहुत आवश्यक है। शांति के साथ काम करिए। और सभी धनुराशि के जातक आज एक काम अवश्य करें, थोड़ा सा सेंधा नमक बहते जल में जाकर के प्रवाहित कराएं, नहीं है तो किसी वृक्ष की जड़ में डाल दीजिएगा। और जितना हो सके शांति से दिन को बीतने दीजिए। किसी के कार्य में दखल अंदाजी मत करिए, किसी को धन उधार मत दीजिए और माता पिता का अपमान मत करिए, उनके लिए भद्र भाषा का प्रयोग मत करिए। व्यापारी वर्ग भी जरा सचेत रहें, किसी कोर्ट कचहरी से संबंधित या किसी भी तरह की कानूनी अड़चन में फंस सकते हैं। आज का प्रयोग करिएगा, नमक बहते जल में डाल आइएगा। किसी भी बात पर उग्र मत होइए। प्रेमियों को सावधान रहने की सलाह देता हूं, हालांकि प्यार का इजहार करना चाहते हैं तो कर सकते हैं।
भावुक होकर के कोई कदम मत उठाइए। और बात यदि विद्यार्थियों की करें, विशेष करके जो मेडिकल फील्ड के विद्यार्थी हैं, तो उनके लिए तो बस यही है कि जितना हो सके मेहनत करिए, आपका दिन श्रेष्ठ है, आपको सफलता मिलेगी। लकी अंक आपके लिए आज 7 और लकी कलर आपके लिए आज ब्राउन है। निवेश नहीं करना। मकर के जातक आज सफेद चंदन में इत्र मिलाकर के शिवलिंग पर जाकर के अर्पित करें, भोलेनाथ को लगाएं और धैर्य के साथ आगे बढ़ें। दिन बहुत अच्छा है, सोचे हुए सभी कार्य पूर्ण होते दिखाई पड़ रहे हैं। स्वास्थ्य से संबंधित यदि कहीं कोई परेशानी थी वो दूर होगी। आपकी जिम्मेदारियां एक एक करके पूर्ण होती दिखाई पड़ रही हैं। किसी कानूनी दस्तावेज पर हस्ताक्षर करना है, उसके लिए दिन बहुत बढ़िया है। भाग्य आपके साथ है। नया वाहन खरीदने का मन बना रहे हैं तो खरीद सकते हैं। किसी संकट में फंसे हुए हैं तो उससे मुक्ति मिलने वाली है। मकान, भूमि, प्लॉट से संबंधित कार्यों को करने के लिए दिन बहुत बढ़िया। व्यवसायियों के लिए आज के दिन को मैं बहुत अच्छा कहूंगा और निवेश भी आप अवश्य करिए। ऋण लेने की सोच रहे हैं तो कदम आगे बढ़ाइए। बैंक से संबंधित कोई कार्य है, कोई कागजात इत्यादि पर साइन करना है आज करिए, लोन मिल जाएगा। जीवन साथी का सहयोग मिलेगा। गृहिणियों के लिए भी दिन बहुत बढ़िया है। प्रेम संबंध के लिए दिन बहुत बढ़िया। दाम्पत्य जीवन भी बहुत सुखद। विद्यार्थी किसी फील्ड के हैं, मेडिकल फील्ड के विद्यार्थियों के लिए तो बढ़िया है, कोई शुभ समाचार मिलने वाला है। स्वास्थ्य में अगर कोई परेशानी थी, विशेष करके सिरदर्द इत्यादि, तो अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा। लकी अंक आपके लिए आज 1 और लकी कलर आपके लिए आज पिंक है। निवेश करिए। कुंभ के जातक दिन बहुत बढ़िया है। आज प्रातःकाल ही घी का दिया जलाकर के 3 बार सिद्ध कुंज का स्तोत्र का पाठ करिए और कॉन्फिडेंस के साथ आगे जाइए। आपके सभी जरूरी काम एक एक करके बनेंगे। विशेष करके प्रयोग सरकारी नौकरी करने वाले अवश्य कर लें। कार्यक्षेत्र में किसी भी तरह की कोई बाधा परेशानी आ रही थी वो दूर होगी। उच्चाधिकारियों का सहयोग मिलने लगेगा। व्यापार में स्थिति और मजबूत होगी। एक एक करके कदम आगे बढ़ाते चले जाइए। दिन अच्छा है। आय में वृद्धि होने वाली है। पद मान सम्मान में वृद्धि होगी। बाकी प्राइवेट सेक्टर से भी जुड़े हैं तो दिन अच्छा रहने वाला है। मीडिया के फील्ड से जुड़े लोगों को अगर कहीं कोई परेशानी में आप फंस गए थे तो मुक्ति मिलेगी। बस इतना ध्यान रखिएगा, आज फिर वही बात है कि दूसरे के काम में आपको दखल अंदाजी नहीं करनी है। प्रेमियों के लिए दिन शुभ दिखाई पड़ रहा है। जीवन साथी से सहयोग मिलेगा, प्यार मिलेगा। गृहिणियों के लिए भी दिन बहुत बढ़िया और विद्यार्थियों के लिए तो खैर बहुत ही अच्छा है। यानी कुल मिलाकर के कुंभ के जातकों के लिए दिन अच्छा है। मसालेदार भोजन से आपको बचना है। लकी अंक आपके लिए 7, लकी कलर आपके लिए आज पीला है। निवेश अवश्य करिए। और कमोवेश मीन के जातकों के लिए भी दिन ठीक है। कार्यक्षेत्र में सफलता मिलेगी। मन को थोड़ा शांत रखिएगा और कदम आगे बढ़ाइए। जो भी काम करेंगे उसमें आपको सफलता अवश्य मिलेगी। प्रातःकाल ही आज कपूर से माँ भगवती जगतजननी जगदम्बा की आरती करिएगा। घर में अगर उनकी तस्वीर है तो उनके सम्मुख, या मंदिर में जाकर के कर सकते हैं तो मंदिर में अवश्य करिएगा।
और कहीं कोई चिंता है, कोई बेचैनी या परेशानी है, अपनी कोई कामना है तो माँ के सम्मुख अवश्य रखाइएगा, सफलता मिलेगी। और हो सके तो विद्यार्थियों को जो शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं, कमजोर हैं, जरूरतमंद हैं, उनको शिक्षा से संबंधित कोई चीज़ दान कराइएगा, कर दीजिएगा, ज़्यादा फायदा मिलेगा। अचानक धन लाभ के योग बनेंगे और भाग्य की अनुकूलता हो जाएगी। व्यापारियों को व्यापार में लाभ होने वाला है। लड़ाई झगड़े से जरा दूर रहना है, किसी भी तरह से वाद विवाद से आज आपको बचना है। लव लाइफ ठीक है, दाम्पत्य जीवन सुखद है। नौकरी पेशा व्यापारी वर्ग दोनों के लिए दिन ठीक, गृहिणियों के लिए भी दिन को मैं ठीक कहूंगा। विद्यार्थियों को श्रेष्ठ परिणाम प्राप्त होने वाला है, विशेष करके कोई प्रतियोगी परीक्षा है, दिन सुखद जाएगा। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में भी कहीं कोई दिक्कत नहीं, कोई प्रतिकूलता नहीं, दिन अनुकूल ही है। लकी अंक 1 और लकी कलर आपके लिए स्काई ब्लू है। निवेश आप करें। तो प्रिय दर्शकों, ये था मेष से लेकर के मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों के लिए आज आपके पूरे दिन का हाल। अभी के लिए बस इतना ही। इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।